हेलो फ्रेंड्स आज जो विदेशी एयर राइफल की इस कंपेरिजन वीडियो में आपका स्वागत है और ये वीडियो निश्चे तोर पर बहुत ही मज़दार होने जा रही है क्योंकि एक हाथ में है मेरे जर्मन मेड टाइना 460 मेगनम इसका 1200 fps के लगबग जो मैंने नेट पड़ा है और अंडर लीवर रही है और दूती तरफ है मेरे पास गैमो जिसकी हमने पीछे एक वीडियो डाली थी बिक एट और टार्गेट रहेगा हमारा एक डाइरी है मोटी हमारे पास पेज दम नंबर देखेंगे कहां तक पेनिट्रेशन होती है दो दो राउंड फाय पोजिशन की ओर तो पहले फायर करेंगे हम बिक एट से जिसका लगबग साड़े 1200 fps है और ये पैलेट से मेरे पास दो और ये पैलेट डाल रिया लगबग डिस्टेंस रहे हमारा पंद्रा मीचर वरी तरह से टार्गेट हिला है दूसरा पैलेट डाल दिया गया है चल के देखते हैं क्या हुआ है तो ये देखेंगे हम ये एक पैलेट तो बाहर रुग गया इसका और ये दूसरा इसे काफी मोटा गत्ता है ये और ये पैलेट में एक्सपेंशन काफी हुई है इसमें और ये डेमेज दिया है इसने एपरिल 14 14 तक तो आप दूसरी गन से फायर करके देखते हैं इस पैलेट की एक्सपेंशन काफी ज्यादा हो ये शाहिद इस वज़ा से इसकी पैनिट्रेशन कम हुई है थोड़ी चलो दूसरी गन से देखते हैं अब अब मेरे हाथ में है जर्मन में डाइना 460 मेगनम और पैलेट डाल दिया गया है इसके अंदर और ये बंद और ये सेफटी हटी हुई है अब इससे फायर करेंगे अब दूसरा राउंड डालते हैं काफी जोर लग रहा इसको चलाना कॉकिंग एफट काफी है इसमें अब बड़े जोर से टार्गेट हिला है तो चल के देखते हैं तो ये दो पैलेट लगे हैं यहां पर अभी इसके डायना 460 के गैमो के यहां थे गैमो का तो एक बचारा पैलेट बाहर ही रह गया ये अब इसको खोल के देखते हैं यही से लग रहा है काफी अंदर गई है तो जर्मन जीत गया है जहां तक टार्गेट को पहली नजर से देखें तो तो अब इसको खोल के देखते हैं तार्गेट को तो यह देखेंगे हम यह इसमें मिश्चित तोर पर बहुत ही आगे चली गई है यह बहुत ही आगे यह जर्मन ने स्पेन को हरा दिया यहां पर जबकि जबकि कुछ लोग इस बात पर कहते हैं कि fps की बात करते हैं fps ज्यादा तो ज्यादा एस तो 1250 इसका बता रहे हैं कुछ जगा पड़ा मैंने बिक कैट का जबकि इसका डाइना का जो है 460 का यह है आपका 1200 लेकिन यह देखो कितने आगे तक गई है वह था हमारा 12 अपरिल मेरे इसका डैमिज यहां से पता लग रहा है कितनी बुरी तरह इसने इसको फड़ा हुआ है तो निश्के तोर पर इन दो गंज में इन दो गंज में बिक कैट और डाइना में अगर कंपेरिजन हैं जहां तक पैनिट्रेशन की बात है एक ही पैलेट से हमने जैस्बी का पैलेट मेरी डाला था डाइबोलो 1813.43 ग्रेइन का था वह यह पैलेट अमारे पास यह पैलेट यूज यूज किया था हमने इसमें मॉंस्टर डै बाइबोलो जैस्बी का 13.43 ग्रेन का तो उस से यह इन में नुक्सान आया तो निश्यतोर पर इसकी पेनेटरेशन ज्यादा है में अविलेवल है इनकी वीडियो तेले भी हमने डाली है और इनके पेज का लिंक भी हम डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में और इनके साथ आप इसकी रेट की बात कर सकते हैं और हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब गरते रहे हम आपके लिए नई नई वीडियो बनाते हैं आपके रहेंगे तो दरने वास वही जीबाई गाइब अब्सक्राइब भी आपके अब्सक्राइब प्रूंत का आपके रहेंगे तो देने वास वो जीबाई